question no.3 है अगर इसे previous वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो complete playlist का link in description में है जहां पे आने वाले videos उसी भी playlist पे upload किये जाएंगे क्या है question if log base 10 2 log base 10 2 to the power x minus 1 और log with base 10 2 to the power x plus 3 are in ap then x is equals to x का value हमें बताना है कि x किसके equal होगा यहां पे हमारे 4 option यहां पे given है तो यह उस टेप का question है जो थोड़ा time taking है थोड़ा time taking है उसके साथ log का जितना भी मतलब क्या वो सकते concept है वो आपको बहुत अच्छे से clear होना चाहिए log का अगर आपको concept अच्छे से clear है तो यह question आपको ज्यादा hard नहीं लगेगा लेकिन अगर concept clear नहीं है तो फिर आपके पसीने छोटा देगा इसलिए उस concept में बोल सकता हूं कि आप इसे छोड़ दे अगर आप examination hall में इस time बैठे हो तो मतलब बैठे तो नहीं हो यार लेकिन बी ऐसा संबोज कर लेते हैं तो यह हमारा किसमे है एपी में है एपी का प्रोपर्टिस का पता है कि इसका जो two times होता है यानि इसका double जो होता है इसके sum के equal होता है यही होता है जैसे अगर हम लोगा 2,4,6 इससे पहले वाले question में देखा कि यह एपी में था तो अगर इसका sum करो कितना होगा 8 होगा और इसका double करो 2 into 4 तो भी कितना होगा 8 होगा तो यह हम लोगा एपी का तो प्रोपर्टिस हमें पता है कि बीच वाले का double यानि कि हम लोग बोल सकते हैं 2 into log with base 10 2 to the power x minus 1 यह जो होगा किसके equal होगा इन लोग डोनों के sum के यानि कि log with base 10 2 plus log with base 10 2 to the power x plus 3 ठीके इस step से हमें given है अब आपको पता है log का एक और properties होता है log अगर m to the power n होता है तो इसको हम लोग सकते है और अगर इस form में given है इस form में अगर हम लोग given है तो इस form में लिख सकते है यानि कि ही ही एतु पहले लिखा हुआ है का यह का वावब धात्यू है तो यहां से हम लोगा रहें यहां के तलब तो इसका पावर हम लोग लिख सकते हैं तो चली लिख लिख लिए हैं इसका पावर यानि कि इसको tocar ऐसे भी लिख सकते हैं log with base 10 2 to the power x minus 1 और यह चला दाएगा इसके पावर पे ठीक है square equals to इधर हमने same to same लिख लिख लिया है 2 to the power x plus 3 ठीक है इसको हमने यहां पर लिख दिया है और साथ ही साथ log का एक और properties आपको पता है कि जब log plus में होता है यानि कि log m plus log n अगर ऐसा होता है तो इसे हम लोग लिख सकते हैं log m into n वो यह लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं लिख सकते हैं ना लिख सकते हैं ना बहुत अच्छी बात है यानि कि जब log प्लस में होता है तो वो multiply के form में चला गाता है तो आईए इसको हम लोग same to same लिखते हैं यानि log with base 10 2 to the power x minus 1 का whole square equals to ये plus में है किस में हो जाएगा multiply में यानि कि log with base 10 2 into 2 into 2 into कितना हो जाएगा ये नमबर that is 2 to the power x plus 3 है ना इतना नमबर हो जाएगा इसको थोड़ा करली प्रेखट लिख लिख रहते हैं हम लोग ताकि हम लोग अच्छे से समझगा है ठीक है अब यहां पर भी log with base 10 है यहां पर भी log with base 10 है आप चाहो तो इससे इसको cancel कर सकते हो या मतलब log का property आप सबस्ते हो यह log है इधर जाएगा epsilon हो जाएगा और फिर log से जैसे आप जानते हो इधर square रहता है तो इधर जाकर square हो जाता है उसी टाप से इधर log इधर जाकर क्या बन जाता है epsilon epsilon बन जाता है और इससे log cancel हो जाता है तो आप चाहो तो log से log cancel कर सकते हो या मतलब sum जलो बस ठीक है तो उस इसाब से हमारा क्या होगा 2 to the power x minus 1 जो होगा का square ये किसके equal हो जाएगा 2 into 2 to the power x plus 3 के इसके लोगा log से log हमारा cancel हो जानि कि ये जो term है ये जो term है वो किसके equal होगा इस term के equal होगा अब क्योंकि इसे हम लोग solve करना है 2 to the power x हमें थोड़ा कस्ट दे सकता है इसको solve करने में तो चलिए ना क्यों ना क्यों इसको हम लोग late कर लेते हैं 2 to the power x equals to z ऐसा हमने late कर लिया है तिक 2 to the power x equals to z आप चाहो तो ये x y z कुछ भी ले सकते है u b w x a b c t जो लेना चाहो आप ल इसपर हम लोग put करेंगे z तो हमारे पास क्या होगा यहां मिला z minus 1 का whole square तो हमने लिखा z minus 1 का whole square equals to 2 into 2 to the power x को हमनों क्या लेक सकते है z plus 3 क्या लेक सकते है z plus 3 αब इसका square बसकते है a minus b का whole square, formula क्या होता है? formula क्या होता है a square plus b square minus 2ab यार निया की minus 2z इक्वल्स टू क्या हो जाएगा 2z और यहां पर थ्री टूजा 6 तो प्लस 6 आईए इसको सॉल्व करते हैं कितना हो जाएगा z square है तो z square लिख लिए माइनस 2z और इधर से plus में था इधर आता तो माइनस में यानि कि माइनस 4Z यहाँ प्लस 1 और यह इधर से आता माइनस 6 तो कितना आता माइनस 5 एकोल स्टू 0 माइनस 5 एकोल स्टू 0 यानि कि अब हमें यहाँ पर कोड़ाइटिक एक्वेशन मिल चुगा है आई इसे फटा फट से यानि कि हमारा यही वाला रहेगा तो मिल टाम स्टूइट माठाड आपको बहुत अच्छे से आता है ठीक है माइनस 5Z प्लस Z माइनस 5 एकोल स्टू 0 ठीक है जेड जेड दोनों के पास Z common तो हमारे पास आगया Z minus 5 प्लस 1 common तो इधर भी आगया Z minus 5 इकोल्स टू 0 इकोल्स टू 0 जेड माइनस 5 हमारा इधर common आ जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा Z minus 5 इन्टू Z plus 1 इकोल्स टू 0 इकोल्स टू 0 तो यहाँ से Z का वाल्यू हमें कितना कितना देखने को मिलेगा एक z का value प्लस 5 देखने को मिलेगा यानि कि हमें 2 value यहाँ पे देखने को मिलेगा एक z equals to होगा 5 और एक होगा z equals to minus 1 तो further हम लोग क्या करेंगे थोड़ा पर इसको मिटावेता हो ताकि हम लोग का थोड़ा space जो है अब देखें क्या है z का value हमारे पास 2 value आया है और z equals to हमने put क्या गया था 2 to the power x यानि कि 2 to the power x equals to 5 होगा और एक 2 to the power x equals to हमारा minus 1 होगा हलाकि इसके लिए यहाँ पर कोई option नहीं है तो इसको अभी हम लोग sorry इसको हम लोग अभी यहाँ पर छोड़ देते हैं तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर log with base 2 log with base 2 दोनों तरफ लेते हैं तो इधर क्या जाएगा 2 to the power x और इधर भी हमने लिए log with base 2 5 ठीक है और यहाँ क्या था base और number दोनों अगर same है तो इन लोग दोनों आपस में cancel हो जाता है log का सारा का सारा आपको concept पता है न log का अगर base और यहाँ वाला number दोनों अगर equal होता है तो दोनों आपस में cancel होकर 1 हो जाता है यानि कि अगर आप देखना चाहो तो x equals to यहाँ से आ जाएगा log with base 2 5 कौन सा है option number c is the right answer हला कि इससे भी एक बनता लेकिन log with base 2 minus 1 कहीं भी आपको यहाँ पे given है नहीं तो यहाँ पे इसका solution होगा option number c is the right answer तो I hope कि यह question आपको अच्छे से और एकदम detailed form में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका question का solution किया है नेक्स स्टूडियो में एक अनधर नए concept के साथ तब तक के लिए अच्छे सा बढ़ाई करते रहिए all the very best